एपिसोड में देखते हैं जियांगचेंग नाम का ये कल्टीवेटर सुनन से फाइट करने के लिए इस जगह पहुंचता है। कुछ देर फाइट करने के बाद में उसे पता चल जाता है कि सुनन बहुत ताकतवर है, इसलिए वो उसके सामने एक ऑफर रखता है कि वो उसकी टीम को ज्वाइन कर ले, लेकिन सुनन पूरे ईगो में इस चीज के लिए मना कर देता है। इससे यूचेंग को बहुत बुरा लगता है, उसे गुस्सा आने लगता है और अपनी बॉडी के अंदर से कल्टीवेशन एनर्जी को रिलीज करते हुए सुनन को धमकी देता है, अगर सुनन ने उसकी बात नहीं मानी तो वो उसे मार देगा। ये सुनकर भी सुनन डरता नहीं है, बल्कि वो खुद की स्किल जिसका नाम फेनोमेनन है उसे एक्टिवेट कर देता है और यूचेंग के साथ में फाइट करने के लिए पूरी तैयार हो जाता है। ये देखकर शी फैंग और जियांग चैंग जो कि दूर से इस फाइट को देख रहे हैं, ये दोनों काफी चौंक जाते हैं। इसी टाइम पर स्किल के एक्टिवेट होने के साथ ही सुन पूरी रफ्तार में यूचेंग की तरफ कूदता है, उस पर अटैक करते हुए उसे कहने लगता है, मैं तुम्हारे ऊपर एक बहुत ही खतरनाक अटैक करने वाला हूँ, दिखाओ मुझे तुम्हारे अंदर कितनी स्वॉर्ड स्किल्स है। अगर तुम किसी भी तरीके से मेरे इस अटैक को ब्लॉक कर पाते हो और इस अटैक के तुम्हारी बॉडी के ऊपर हिट होने के बाद में इस काबिल बचते हो कि तुम मेरे ऊपर कोई दूसरा अटैक कर पाओ, तो मैं तुरंत ही तुम्हारे सामने हार मान लूंगा। तुम जो कहोगे बिल्कुल वही होगा। ये कहते हुए सुनन का अटैक यूचेंग के ऊपर आगे बढ़ता है। यूचेंग भी सुनन के ऊपर अटैक मारता है, लेकिन यहाँ पर सुनन के अटैक के अंदर बहुत ज्यादा पावर है। जितनी देर में यूचेंग सुनन के ऊपर केवल एक अटैक पड़ता है, उतनी देर में सुनैन के कई सारे अटैक यूचेंग की बॉडी के ऊपर पड़ जाते हैं। यूचेंग की बॉडी पे कई सारे कट्स पड़ते हैं, जिनके बाद में वो बहुत जोर ज़मीन पर गिरता है। इसके साथ ही उसकी हालत अधमरी हो जाती है। सुनैन इसके साथ ज़मीन पर आता है। She Fang सुनन के पास में आता है और उसे कहने लगता है, क्या किया तुमने, क्या तुमने उसे भी मार दिया है? सुनैन जैनचेंग को संभालते हुए उसे कहने लगता है, नहीं अभी मैंने उसे मारा नहीं है, जब मैं उस पर अटैक करने वाला था तभी मैंने अपनी पावर को काफी ज्यादा कम कर दिया था, इसी वजह से वो मरा नहीं है। अगर उसका सही तरीके से इलाज कराया गया तो हो सकता है कुछ टाइम के अंदर वो ठीक हो जाए। वैसे अभी हमें उसके बारे में नहीं बल्कि जंगचेंग के बारे में सोचना चाहिए, हमें जल्दी से इसका इलाज कराना होगा। ये कहते सुनैन जंगचेंग को लेकर यहाँ चला जाता है। यहाँ से हम डायरेक्टली अगले दिन उसे देखते हैं। सुनैन जैनचेंग को अच्छे से सेटअप करने के बाद में इस गवर्नर से मिलने के लिए आ जाता है। गवर्नर जैसे ही सुनैन को देखता है बहुत खुश हो जाता है और उसे कहने लगता है, सुनैन मुझे पता चला तुम मूनलाइट स्टेज पहुंच चुके हो। सुनैन कहता है, हाँ आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, मैंने कल ही अपना कल्टीवेशन करके अपना ब्रेक थ्रू किया था। गवर्नर कहता है, और मुझे ये पता चला कि कल तुम्हारी यूचेंग के साथ फाइट हुई थी, जिस फाइट के अंदर तुमने फेनोमेनल टैलेंट का यूज किया था, ये भी बहुत शानदार है। तुम्हारी एज अभी सोलह साल के लगभग ही है, इसके बावजूद भी तुम्हारे पास में मूनलाइट स्किल मतलब मूनलाइट लेवल ऑफ cultivation और इसके अलावा फेनोमेनल टैलेंट है, ये काफी शानदार है। तुम जैसे लोगों की ही हमारी कंट्री को ज्यादा से ज्यादा जरूरत है। अपनी तारीफ सुनकर सुनैन इस गवर्नर को थोड़ा thank you कहने लगता है। गवर्नर कहता है, सुनैन तुम मुझे गवर्नर कहने की जरूरत नहीं है, तुम चैन woodi के काफी अच्छे दोस्त हो, उसके बराबर की एज के हो, इसलिए अच्छा रहेगा तुम मुझे अंकल चैन कहो। सुनैन कहता है, ठीक है अंकल चैन, वैसे मुझे याद आ रहा है आपने कहा था कि चैन woodi को मेरी किस तरह से मदद की जरूरत है, मैं उसकी हर तरीके से मदद करने के लिए तैयार हूँ, तो क्या आप मुझे बता सकते हैं मैं क्या कर सकता हूँ उसके लिए? गवर्नर कहता है, चैन woodi काफी लकी है कि उसके पास में तुम्हारे जैसा दोस्त है, लेकिन वो एक और चीज के लिए लकी है कि उसके पास में एक बहुत ही शानदार फिजिक है। सुनैन कहता है, शानदार फिजिक किस तरीके का? गवर्नर कहता है, वैसे तो कल्टीवेटर्स के पास में कई तरीके के फिजिक होते हैं, लेकिन उनमें से चार मेन है और इन्हीं चार में से एक है स्टार लाइट फिजिक। जब कोई कल्टीवेटर अपना cultivation करता है तो वो cultivation करते करते एक एक करके इन सारे फिजिक्स को भी अपने बॉडी के अंदर एक्टिवेट करता जाता है, जब कोई कल्टीवेटर इनमें से दो फिजिक्स को अपनी बॉडी के अंदर इनहेरिट कर लेता है तब उसकी पावर काफी बढ़ जाती है, वो लगभग एम्परर लेवल पे पहुंच जाता है। सुनिन कहता है यानी इसका मतलब चैन वुडी के पास में भी इसी तरीके से दो फिजिक है, लेकिन अगर सच में ऐसा है तो उसका cultivation अभी भी इतना स्लो क्यों है? गवर्नर कहता है नहीं, उसका cultivation बिल्कुल भी स्लो नहीं है। जब वो बारह साल का था तब मैंने काफी लंबे टाइम तक उसे cultivation ट्रेनिंग कराई थी। इसकी मदद से वो बारह साल की एज में ही फर्स्ट मूनलाइट स्टेज पे पहुंच चुका था। इस तरीके से देखा जाए तो उसका cultivation बहुत ज्यादा फास्ट है। ये सुनकर सुन काफी चौंक जाता है। वो कहने लगता है ऐसा कैसे हो सकता है, जब वो बारह साल का था तभी मूनलाइट स्टेज पे पहुंच गया। मैं उसका दोस्त हूँ और मुझे कभी इस बारे में पता ही नहीं चला, लेकिन ऐसा हो कैसे सकता है? जब भी मैंने उसे देखा उसे cultivation पावर मुझे कभी भी इतनी ज्यादा लगी ही नहीं। गवर्नर कहता है वो इसलिए क्योंकि कुछ टाइम पहले उसकी मुलाकात प्रिंस जी फेंग से हुई थी और उसी टाइम पर इन दोनों के बीच में फाइट हो गई थी। इस फाइट का एग्जैक्ट रीजन क्या था वो तो हमें पता नहीं चला, लेकिन रिजल्ट हमारे सामने है। प्रिंस जी फेंग ने चैन वुडी के ऊपर इतना खतरनाक अटैक किया कि उसका फिजिक पूरी तरह से खत्म हो गया। cultivation लेवल भी एम्परर लेवल से घटकर किंग लेवल पर रह गया। मैं उसका फादर हूँ, इस सिटी का गवर्नर हूँ, इसके बावजूद भी मैं उसके लिए कभी भी कुछ नहीं कर पाया। मैं हमेशा चाहता था कि उससे किस तरह से बदला लूँ, लेकिन प्रिंस जी फेंग रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है। रॉयल फैमिली बहुत ज्यादा ताकतवर है। मेरे अंदर इतनी पावर है ही नहीं कि मैं रॉयल फैमिली से पंगा ले सकूं। तुम ये समझ सकते हो प्रिंस जी फेंग इतना ताकतवर है कि इस पूरी कंट्री के अंदर वो जो चाहे वो कर सकता है। उसने कई सारे क्राइम किए हैं, इसके बावजूद भी उसका कोई कुछ नहीं कर पाता। यहाँ पर मेरी पावर का भी थोड़ा सा इम्पैक्ट है, इसलिए मेरे बेटे से फाइट करने के बाद में वो कुछ महीनों के लिए तो अंडरग्राउंड हो गया था। उसके बारे में किसी को कुछ पता नहीं चला, लेकिन अगर सच बात यह है मेरे को उसके बारे में पता चल भी जाता तो भी मैं कुछ कर नहीं पाता, क्योंकि मेरे अंदर इतनी पावर है ही नहीं। ना चाहते हुए भी ये सब कुछ भूलकर मुझे आगे बढ़ना पड़ा। ये सब मेरी गलती है। काश उस टाइम पर मैं चैन वुडी के साथ में होता। सुनैन कहता है अंकल चैन, मैं चैन वुडी को काफी अच्छी तरह जानता हूँ। मुझे बिल्कुल भी नहीं लगता कि वो इस तरह का इंसान है कि अपने साथ में उसके साथ जो कुछ भी हुआ है उसका इल्जाम वो आप पर डालने की कोशिश करे। वो इस सब के लिए कभी भी आपको ब्लेम नहीं करेगा। गवर्नर कहता है हाँ तुम बिल्कुल ठीक कहते हो। ये सब होने के बाद में उसने कभी भी मुझे ब्लेम नहीं किया और ना ही मुझे कभी बदला लेने के लिए कहा, बल्कि वो तो मुझसे ये कहता था कि वो दोबारा से अपना cultivation शुरू करेगा, उसने जो कुछ भी खोया है उसे वापस से हासिल करेगा। भले उसका cultivation स्लो हो गया हो, लेकिन धीरे धीरे ही वो वापस से आगे आ सकता है। लेकिन इस सब में भी एक दिक्कत है, चैन वुडी के पास में ज्यादा टाइम है ही नहीं। मैंने तो अपनी तरफ से यह फाइट खत्म कर दी थी, प्रिंस जी फेंग को लगभग माफ कर दिया था। भले मेरे अंदर जितना भी गुस्सा था मैंने उसको सब कुछ तरह दबा दिया था, लेकिन प्रिंस जी फेंग बहुत ज्यादा घटिया इंसान है। उसने सीक्रेटली चैन वुडी के अंदर एक फ्लावर पॉइजन इंजेक्ट कर दिया। चैन वुडी का पूरा फिजिक खराब करने के बाद भी उसे चैन नहीं पड़ा है। उसकी इसी हरकत की वजह से सब कुछ खराब हो गया है। सुनन कहता है फ्लावर पॉइजन कहीं ये वही पॉइजन तो नहीं जिसे लगने के बाद में कल्टीवेटर का cultivation काफी ज्यादा स्लो हो जाता है और जैसे जैसे कोई कल्टीवेटर अपने cultivation करता जाता है इस पॉइजन का इफेक्ट भी और ज्यादा तेज होता जाता है। प्रिंस जी फेंग की ये तो बहुत ज्यादा घटिया हरकत है, उन्होंने करके बिल्कुल ठीक नहीं किया। गवर्नर कहता है हाँ तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, अब तो चैन वुडी के पास में केवल तीन महीने का टाइम बचा है। पॉइजन उसकी पूरी बॉडी के अंदर पूरी तरह स्प्रेड हो चुका है। ये सुनकर सुनन भी अब थोड़ा घबरा जाता है। वो कहने लगता है केवल तीन महीने, तीन महीने के अंदर ही वो मर जाएगा। अंकल चैन प्लीज मुझे बताइए कि मैं उसके लिए क्या कर सकता हूँ। कोई भी चीज जो कि यहाँ पर लेके आनी हो, कोई भी एंटीडोट आप मुझे बताइए, मैं यहाँ पर किसी भी तरीके से उसे लेके आऊंगा। गवर्नर कहता है उस बारे में बात करने के लिए तो मैंने तुम्हें बुलाया है, मैंने उसके लिए एक ट्रीटमेंट ढूंढ लिया है।
इसके लिए मुझे एक स्पेशल तरह का ब्लड चाहिए जो कि तुम्हारे अंदर हो सकता है। कुछ टाइम पहले जो फ्रेशर्स कंपटीशन हुआ था उसके अंदर मैंने एक लड़की को देखा था जिसके पास में स्पिरिट स्वॉर्ड की पावर थी। मैंने जब इस बारे में उससे बात की तब उससे उसका ब्लड लिया। वो इस चीज के लिए पूरी तरह से मान गई थी। उस ब्लड के ऊपर थोड़ी टेस्टिंग करने के बाद में मुझे पता चला कि ये ब्लड पूरी तरह से काम नहीं करेगा और फिर ऐसा ही हुआ भी। इसने उस पॉइजन के इफेक्ट को थोड़ा कम तो कर दिया लेकिन पूरी तरह से खत्म नहीं कर पाया। इसी वजह से अब मुझे तुम्हारी जरूरत है। मुझे लगता है तुम्हारे ब्लड से ये कम हो सकता है। तुम्हारे पास में काफी शानदार फिजिक है, cultivation लेवल भी तुम्हारा काफी अच्छा है। इसके अलावा तुम्हारे पास में फेनोमेनन का टैलेंट भी है। मुझे पूरी उम्मीद है तुम्हारी मदद से ये काम हो सकता है। इसी वजह से मुझे तुम्हारा थोड़ा सा ब्लड चाहिए ताकि मैं उसके ऊपर कुछ टेस्टिंग कर सकूं। ये सुनते ही सुनैन तुरंत ही इस चीज के लिए मान जाता है। वो कहने लगता है ठीक है मैं तैयार हूँ, अगर मेरे ब्लड से वो ठीक हो सकता है तो आप जो चाहे वो कर सकते हैं। ये सुनकर गवर्नर भी खुश हो जाता है। वो कहने लगता है मुझे पता था तुम मना नहीं करोगे, अब जल्दी चलकर चैन woodi को ढूंढते हैं। यहाँ से हम डायरेक्टली कुछ घंटों बाद से देखते हैं सारी तैयारी हो चुकी है। सुनन के हाथ पर एक छोटा सा कट लगाकर उसके हाथ में से काफी सारा ब्लड बाहर निकाला जाता है। इसके बाद में गवर्नर उस ब्लड से एक मेडिसिन बनाकर उसे चैन woodi को पकड़ा देता है। चैन woodi उसे लेते हुए सुनन से कहने लगता है सुनन तुम्हारा शुक्रिया, तुमने मेरे लिए अपना खून बहाया, मुझे पूरा यकीन है इसकी मदद से मैं पूरी तरह ठीक हो जाऊंगा। जैसे ही मैं होश में आऊंगा तुम्हारे इस ब्लड लॉस के बदले में तुम्हें एक बहुत शानदार ट्रीट दूंगा। सुनन हंसते हुए अपने घाव के ऊपर पट्टी बांधते हुए चैन woodi से कहने लगता है नहीं नहीं कोई बात नहीं, अभी फिलहाल तुम्हारा पूरा फोकस खुद को ठीक करने में लगाओ, तुमसे किस तरह से ट्रीट लेनी है वो मैं खुद सोच लूंगा। ये सुनते हुए चैन woodi तुरंत ही उस मेडिसिन को पीता है जिसे पीने के साथ ही उसे नींद से आने लगती है। गवर्नर कहता है जी शायद से काम कर रहा है, सुने अब तुम चाहो तो यहाँ जा सकते हो, चैन woodi को कल से पहले होश नहीं आएगा और कल तक इस मेडिसिन का क्या इफेक्ट हुआ है वो भी हमें दिखाई देने लगेगा। सुनन कहता है ठीक है अंकल चैन, तो फिर अभी मैं चलता हूँ। ये कहते सुनन इस रूम से बाहर निकल जाता है, लेकिन गवर्नर के घर के पास में ही किसी जगह पर खड़ा होकर अपना cultivation करने लगता है। यहाँ पे शुरुआत में तो सुनन के चेहरे के ऊपर काफी गुस्सा दिखाई दे रहा होता है, जो कि सुनन इधर से उधर अटैक करते हुए अपनी स्किल के जरिए पूरा बाहर निकाल देता है। कुछ देर तक ये सब करने के बाद में सुन रुकता है और फिर कहने लगता है आज की प्रैक्टिस काफी अच्छी हुई है, बस कुछ टाइम और उसके बाद में मैं थंडर स्ट्राइक भी पूरी तरह से यूज करना सीख जाऊंगा। लगभग मैंने अस्सी परसेंट ट्रेनिंग तो कर ली है, थोड़ी और ट्रेनिंग के बाद में मेरे पास में एक और नई स्किल होगी। इसी टाइम पर सुन कैसा सोचता है कोई दूर से उसे देख रहा है। तुरंत तुरंत कहता है जल्दी से आप सामने आ जाइए, मुझे पता है आप वहां से मुझे देख रही है। ये सुनने के साथ ही चैन woodi की बहन इसके पहुंच जाती है और सुनन से कहने लगती है तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ पे छुप के तुम्हें देख रही थी। सुनन कहता है इसका जवाब बहुत आसान है, ये आपका घर है, मुझे पता था आप आसपास में तो होगी, वैसे आपको मुझे छुप के देखने की जरूरत नहीं थी, ये आपका घर है, आप मुझे सामने आके देख सकती हैं। चैन woodi की बहन कहती है तुम्हें पता है तुम्हारे अंदर थोड़ी तमीज भी होनी चाहिए, मैं तुम्हारे सामने आ चुकी हूँ, अब अच्छा रहेगा तुम थोड़े कपड़े पहन लो। ये सुनते ही सुनन तुरंत ही अपने कपड़े पहनने लगता है। ये लड़की कहती है वैसे मैं यहाँ पर तुमसे thank you कहने के लिए आई थी, तुमने चैन woodi की मदद की, मुझे पूरा यकीन है तुम्हारी मदद से वो पूरी तरह ठीक हो जाएगा। अभी बस मैं यहाँ से गुजर रही थी तो सोचा तुमसे thank you कह दूं। ये सुनकर सुन सोचने लगता है अब यहाँ से गुजर रही थी, मैंने अच्छी तरह से देखा है आपको यहाँ पर आए हुए एक घंटा हो चुका है जब से आप वहाँ बैठी बैठी मुझे देखे जा रही हैं। फिर सुनैन इस लेडीज कहता है वैसे आपको मुझे thank you कहने की जरूरत नहीं है, वो मेरा दोस्त है, उसके लिए मैं इतना तो कर ही सकता हूँ। जब हम साथ में उस सेट के अंदर थे तब उसने कई तरीके से मेरी मदद की थी, उस मदद के बदले में ही सही अगर मैं इतना सा ब्लड बहाने के लिए मना कर दूं तो ये मेरे लिए बहुत ज्यादा शर्मनाक होगा।
वैसे अब चैनवुडी की हालत कैसी है? चैनवुडी की बहन कहती है, अब काफी हद तक ठीक है, तुम्हारे ब्लड के कारण पॉइजन काफी तेजी से कम होता जा रहा है। फादर का कहना है कुछ घंटों तक अगर ब्लड ऐसे काम करता रहा तो पॉइजन का इफेक्ट पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और वो ठीक हो जाएगा। सुनन कहता है, वैसे क्या सच में आप यहाँ पर मुझे कल thank you कहने के लिए आई थी? लड़की कहती है, नहीं मैं तो thank you कहने तो आई नहीं थी, फादर ने तुम्हें बुलाया है। सुनन कहता है, तो ये बात आपको मुझे पहले बतानी चाहिए थी। इसके बाद में सुनन और लेन याओ जल्दी से गवर्नर के पास से पहुंचता है। गवर्नर आराम से एक जगह पर खड़ा होता है। इन दोनों को देखकर ये सुनन से कहता है, सुनन तुमने काफी अच्छा काम किया, मतलब तुम्हारे ब्लड ने काफी अच्छा काम किया। चैनवुडी की हालत अब काफी ज़्यादा ठीक हो चुकी है, उसके अंदर से सारा पॉइजन निकल चुका है। अब मैं अपना पूरा फोकस तुम्हें गाइड करने के लिए लगा सकता हूँ। ये सुनकर सुनन खुश होता बोलने लगता है, आपका शुक्रिया, मुझे सुनकर बहुत अच्छा लगा कि चैनवुडी पूरी ठीक हो चुका है। वैसे आप अभी भी चाहें तो थोड़ा और टाइम ले सकते हैं। गवर्नर कहता है, नहीं अब उसकी जरूरत नहीं है, बेकार में टाइम वेस्ट करने से अच्छा होगा मैं तुम्हें कुछ ऐसा दिखाऊं जिसकी जरूरत तुम्हें ज्यादा है। यकीन मानो मुझसे गाइडिंग लेने के बाद में तुम्हारे पास में काफी ज्यादा अच्छी नॉलेज होगी। वैसे तुम दोनों का एक cultivation लेवल काफी शानदार है, तुम फाइट के अंदर अक्सर ही अपने वेपन्स का यूज करते रहते हो। वैसे तुम्हें पता है अपनी स्पिरिचुअल एनर्जी को वेपन्स के अलावा भी तुम कई तरह से यूज कर सकते हो। मुझे यकीन है तुम दोनों को इसका बिल्कुल भी आइडिया नहीं होगा, इसलिए मैं तुम्हें खुद ही करके दिखाता हूँ। मेरी इस स्किल को एकदम ध्यान से देखना। ये कहते गवर्नर अपने हाथ के अंदर cultivation energy activate करता है और फिर जोर से एक पत्थर की तरफ इशारा करता है। उसके साथ करने के साथ ही उसके हाथ में से एक एनर्जी बॉल निकलती है। इसके तुरंत बाद वो पत्थर अंदर की तरफ से जोर से ब्लास्ट हो जाता है। फिर गवर्नर सुनन से कहता है, तो क्या हुआ, कैसा लगा, तुम्हें समझ में आया तुम्हें क्या करना है? हमारे चारों तरफ काफी ज्यादा एनर्जी है, फाइट के अंदर हम हमेशा स्पिरिचुअल एनर्जी का यूज करते हैं, लेकिन हम चाहे तो हेवन और अर्थ की एनर्जी का भी यूज कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम मेनली स्वॉर्ड स्किल्स की बात करते हैं। मैं तुम्हें स्वॉर्ड स्किल्स की तीन बेसिक स्टेजेस बताऊंगा, उसके बाद में तुम ये सब कुछ अच्छी तरह समझ जाओगे। फर्स्ट स्टेज है एक बाल को एक शार्प स्वॉर्ड से काटना। सेकंड स्टेज है एक बहुत बड़े पत्थर को एक लकड़ी की स्वॉर्ड से काटना। और उसके बाद में थर्ड स्टेज है एक गोल्ड नगेट को अपनी उंगलियों से काटना। लिनियो कहती है, वैसे भी आपने तीन स्टेजेस बताई, इनमें से फर्स्ट वाले तो कुछ ज्यादा सिंपल सी लग रही है। एक बाल को शार्प स्वॉर्ड से काटना ये क्या मुश्किल हो सकता है। जिस गवर्नर सुन के पास में आकर उसका एक बाल तोड़ लेता है और फिर कहने लगता है, मैं तुम्हें करके दिखाता हूँ। ये कहते गवर्नर उस बाल को अपने एक हाथ से पकड़कर उसे हवा में उछाल देता है और फिर अपने दूसरे हाथ की स्वॉर्ड से उस बाल के ऊपर एक जोर से अटैक करता है। सो गवर्नर ने इस बाल को पूरे पूरा बीच में से काट दिया है। इसे देख के पता चलता है ये फर्स्ट स्टेज भी थोड़ी मुश्किल थी। इसके बाद में गवर्नर अपने हाथ में एक छोटी सी लकड़ी उठाता है, उसके अंदर अपनी cultivation पावर मारकर उससे जोर से एक पत्थर के ऊपर अटैक करता है, जिसके साथ ही उस पत्थर के दो टुकड़े हो जाते हैं। ये देखकर सुनन कहता है, ये तो काफी शानदार है, आपकी स्पिरिचुअल एनर्जी के ऊपर आपका पूरा कंट्रोल है। इसके बाद में बारी आती है तीसरी स्टेज की, जिसके अंदर उसे गोल्ड नगेट को अपनी उंगलियों से काटना है। ये कहते हुए वो अपने हाथ में एक गोल्ड का पीस उठा लेता है और फिर दूसरे हाथ में cultivation energy को एक्टिवेट करते हुए उससे उस पीस के ऊपर अटैक करता है, जिसके साथ ही उसके दो टुकड़े हो जाते हैं। इसके बाद में गवर्नर राही कहता है, अब तुम दोनों को सबको समझ आ चुका होगा तुम्हें क्या करना है। ये सब कुछ करने के लिए तुम्हारी बॉडी का तुम्हारी स्पिरिचुअल एनर्जी के ऊपर, तुम्हारे वेपन्स के ऊपर और तुम्हारे माइंड के ऊपर पूरी तरह से कंट्रोल होना चाहिए। जब तक तुम ये तीनों चीजें नहीं सीख सकते, जब तक ये स्टेजेस भी तुम्हारे लिए सीखना एकदम नामुमकिन होगा। अब तुम दोनों इस चीज की अच्छे से प्रैक्टिस करो, मुझे चैन को देखने के लिए जाना है।
यहाँ से हम डायरेक्टली अगले दिन से देखते हैं। सुनैन और लैंगियाओ दोनों अपने अपने तरीके से अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं। गवर्नर जब दोबारा से इनको देखने के लिए आता है तो इनसे कहने लगता है तो अपनी बॉडी के ऊपर इतना प्रेशर डालने की ज़रूरत नहीं है। मैंने खुद भी इस स्किल को सीखने में पाँच साल का टाइम लगाया था और पाँच साल बाद में जब मैंने स्किल को सीखा तब मुझे लगने लगा मैंने काफ़ी कम टाइम में इस स्किल को सीख लिया है। इसलिए तुम भी अपनी बॉडी का यूज़ करने के बजाय अपने दिमाग का ज़्यादा यूज़ करो। तुम दोनों अभी बहुत यंग हो, तुम्हारे पास में इस स्किल को सीखने के लिए काफ़ी अच्छा लंबा टाइम है। लेंगिया कहती है, फादर सुन्यान ने इस स्किल को मास्टर भी कर लिया है, उसने तीनों स्टेजेस कंप्लीट कर दी है। ये सुनकर ये गवर्नर काफ़ी चौंक जाता है और फिर एकदम से थोड़ा शांत होकर लेंगियो से पूछता है, और तुम्हारा क्या, तुम कहाँ तक पहुँची? लेंगियो कहती है, कहीं नहीं, मैं तो भी स्टार्टिंग में ही हूँ। गवर्नर कहता है, मुझे पता था तुम एकदम बेकार हो, चैनवुडी तुम ही बाहर आओ, तुम्हारी बहस तो कुछ भी नहीं हो रहा, तुम्हें खुद ही इस स्किल को सीखना होगा, मुझे यकीन है तुम भी बहुत जल्दी इन तीनों स्टेजेस को सीख जाओगे। ये सुनने के साथ ही चैनवुडी उस रूम के अंदर बाहर निकलता है। वो उड़ते हुए बाहर आता है और कहने लगता है, मैं चैनवुडी वापस आ गया हूँ, मेरे अंदर जितनी भी cultivation पावर पहले थी वो सारी सारी वापस आ गई है, मेरी पावर बिल्कुल उतनी हो चुकी है जितनी पहले कभी थी। सुनियान कैसा रहेगा, तुम मुझसे फाइट करो। सुनियन कहता है, मुझे नहीं लगता अभी हमें फाइट करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर तुम्हारे फादर और तुम्हारी सिस्टर है। इस फाइट के खत्म हो जाने के बाद में अगर वो तुम्हें रोता हुआ देखेंगे तो उन्हें अच्छा नहीं लगेगा और ना ही तुम्हें अच्छा लगेगा। चेनवुडी कहता है, तुम अपनी चिंता करो, मैं तुमसे वादा करता हूँ, मेरे फादर और मेरी सिस्टर जब तुम रो रहे होंगे तब तुम पर हंसेंगे नहीं, तुम्हें संभालने की कोशिश करेंगे। ये कहते चैनवुडी इस फाइट को शुरू कर देता है। वो अपने हाथ के अंदर cultivation एनर्जी को एक्टिवेट करते हुए सुनन के ऊपर एक जोर से अटैक करता है, जिस सुनन बड़ी से डॉच करता है, लेकिन यहाँ पर अटैक रुकते नहीं है। चेनवुडी लगातार सुनन के ऊपर अटैक करता जाता है। इस तरीके से सभी से डॉच करने के बाद में सुनन एकदम से चैनवुडी के पेट पर एक जोर से लात मार देता है, लेकिन अब चैनवुडी का डिफेंस भी काफी शानदार हो चुका है, इस वजह से उसे कुछ खास होता नहीं है। बल्कि सुनन को एक और अजीब चीज पता चलती है, चैनवुडी के पास में भी अब फेनोमेनन का टैलेंट है जो कि सुनन के पास में था। चैनवुडी वहीं पे खड़ा खड़ा इसे एक्टिवेट करता है और फिर उसकी मदद से सुनन के ऊपर अटैक कर देता है। चैनवुडी के इस अटैक के अंदर काफी ज्यादा पावर होती है, जैसे अटैक सुनन की ओर पड़ता है सुनन की बॉडी भी बहुत बुरी तरह से नीचे की तरफ दबने लगती है। तभी सुनन जोर से कहता है, ग्रेविटी रिंग एक्टिवेट, मेरे आसपास की ग्रेविटी को काफी ज्यादा बढ़ा दो। सुनन के ऐसा करने के साथ ही चैनवुडी का बैलेंस थोड़ा सा बिगड़ जाता है, उसका अटैक रुक जाता है। इसी का फायदा उठाकर सुनैन चैनवुडी के मुंह पर एक जोर से मुक्का मारता है। मुक्का खाने के बाद में चैनवुडी कहने लगता है, रुक जाओ, टाइम ब्रेक। सुनैन ये तुम क्या कर रहे हो, मैंने तुम्हारे ऊपर फेनोमेनल टैलेंट का यूज किया, तुम्हें भी उसका यूज करना चाहिए, तभी तो हमारे बीच की फाइट एकदम बराबर सी होगी। अब चलो मुझसे ढंग से फाइट करो। इसी के साथ ही चैनवुडी और सुनैन के बीच में दोबारा से फाइट शुरू हो जाती है। तीन दिन तक लगातार फाइट करने के बाद भी इस फाइट का कोई भी एंड नहीं निकलता।
शायद से यहाँ पर
सुनैन ने अपनी पावर कंट्रोल में रखा है, या फिर ऐसा हो सकता है चैनवुडी की पावर एकदम सुनैन के बराबर है। तीन दिन तक इस फाइट को देखने के बाद में गवर्नर खुद ही इन दोनों को रोकता है और उनसे कहने लगता है, अब बस इस फाइट को रोक दो, तुम दोनों की ये फाइट काफी लंबी चल चुकी है और मुझे लगता है इसका रिजल्ट अभी नहीं निकलेगा, तुम्हें थोड़ा आराम करके एनर्जी को रिट्रीव कर लेना चाहिए। ये बात मानकर सुनन और चैनवुडी थोड़ा आराम करता है और वापस से फाइट शुरू कर देते हैं। इस बार भी इस फाइट का कोई एंड नहीं निकलता। फाइट के एंड में ये दोनों वापस से बैठ जाते हैं। चैनवुडी कहने लगता है, अब मैं वापस से पूरी तरह से ठीक हो चुका हूँ, मेरी पावर काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, मेरा मन कर रहा है एक बहुत बड़ी पार्टी करूँ, उसके अंदर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के सभी लोग को बुलाऊं और सबको बताऊं मेरी पावर वापस आ गई है। सुनन कहता है, मुझे नहीं लगता ये पार्टी रखना अच्छा आइडिया है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी लोग हैं उनमें से कईयों से तो मेरी फाइट चल रही है। अगर तुमने उस पार्टी के अंदर मुझे बुलाया और बाकी लोग को बुलाया तो वो लोग जैसे ही मुझे देखेंगे पार्टी को बोलकर मुझ पर अटैक करना शुरू कर देंगे। चेनवुडी कहता है कि सच में ये इसका मतलब तुम इस पूरी जगह पर काफी ज़्यादा फेमस हो चुके हो, तुमने इतने सारे दुश्मन बना लिए हैं। वैसे यहाँ पर मेरे दुश्मन भी कुछ खास कम नहीं है, मेरी पावर पहले बहुत ज़्यादा थी, लेकिन जब पावर कम हुई तब बहुत सारे लोगों के लिए मैं पूरी तरह इनविजिबल हो गया और जिन लोगों को मैं दिखाई देता था वो लोग मुझे केवल चिढ़ाते रहते थे। अब जब मेरी पावर वापस आ चुकी है तो मैं इसका एडवांटेज उठाऊंगा, उन सभी के पास में जाकर उनसे अपना बदला लूंगा, उन्हें बताऊंगा कि पुराना चेनवुडी वापस आ चुका है जो कि किसी से डरता नहीं है और सबको जवाब दे सकता है। इसके अंदर चेनवुडी सुनन को लेकर अपने साथ में इस होटल के बाहर आता है। इसका नाम टिनहुआ रेस्टोरेंट है और इस रेस्टोरेंट के अंदर इस सिटी में जितने भी ताकतवर कल्टीवेटर रहते हैं वो सब के सब अपनी पार्टीज ऑर्गेनाइज कराते हैं। यहाँ पहुंचने पर चेनवुडी कहने लगता है, मुझे यहाँ पर इनवाइट किया गया है, आज भी अंदर यहाँ पर कोई पार्टी चल रही होगी, वहीं पर अंदर मैं सबको बताऊंगा कि मेरी पावर वापस आ चुकी है। इसी टाइम पर इस जगह पर ये कल्टीवेटर पहुंच जाता है। ये वही कल्टीवेटर है जिसके सामने सुनैन ने मोस्ट चेन को मार दिया था। ये सुन को देखते ही कहने लगता है, सुनैन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, ये जगह तुम्हारे लिए नहीं है। सुनैन कहता है, अब क्या तुम इतने बड़े हो गए कि तुम मुझे बताओगे मुझे किस जगह पर जाना है और कौन सी जगह मेरे लिए है। कल्टीवेटर बोलता है, बिल्कुल मैं बताऊंगा क्योंकि मैं तुम्हारा सीनियर हूँ। ये जगह केवल अमीर कल्टीवेटर्स के लिए है जिनके पास में बहुत ज्यादा पैसा है, तुम जैसे भिखारियों के लिए नहीं। इस रेस्टोरेंट के अंदर जितनी पार्टीज होती है उन सभी को सीनियर डिंगे ऑर्गेनाइज कराते हैं और उसके अंदर तुम बिल्कुल भी शामिल नहीं हो सकते, तुम इस काबिल नहीं हो। ये सुनकर चेनवुडी काफी खुश हो जाता है क्योंकि अब उसे अपनी पावर दिखाने का एक सही मौका मिल चुका है। इसी के साथ चेनवुडी इस कल्टीवेटर के गाल पर एक रख के थप्पड़ मार देता है। इससे इस कल्टीवेटर को बहुत गुस्सा आने लगता है। ये कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस तरह थप्पड़ मारने की। चेनवुडी कहता है, मैंने तुम्हारे थप्पड़ मारा क्योंकि तुम इस थप्पड़ के लायक थे, अगली बार बोलने से पहले थोड़ा सोच लेना। इसके बाद चेनवुडी इस रेस्टोरेंट को देखता है और जोर चिल्ला कहता है, डिन हाओ जल्दी से बाहर आओ, तुम्हारा बाप क्या वापस आ गया है। चेनवुडी के इतना कहने के साथ ही उस रेस्टोरेंट के अंदर से एक बंदे की चिल्लाने की आवाज आती है। वो कहने लगता है, किसकी हिम्मत हुई यहाँ बाहर खड़े होकर इस तरह चिल्लाने की, कौन है वो जो इस वर्ल्ड के अंदर अपने टाइम को खत्म करवाना चाहता है।